प्रधानमंत्री narendra modi यूं ही लोकप्रिय नहीं हैं, अपने अंदाज से लोगों का दिल जीत लेते हैं। gujarat के वापी में उनके रोड शो के दौरान एक दिलचस्प नज़ारा देखने को मिला। रोड शो के दौरान pm modi की नज़र एक लड़की पर पड़ी। उन्हें एक पेंटिंग गिफ्ट करना चाहती थी वो, और उसके बाद क्या हुआ आप देखिए।
ये तस्वीरें हैं gujarat के वापी की, जहां प्रधानमंत्री मोदी ने एक शानदार और भव्य रोड शो किया। रोड शो में उमड़ा लोगों का ये हुजूम pm modi की लोकप्रियता बताने के लिए काफी है। सड़क के दोनों तरफ लोगों की भीड़ और modi modi के नारों की गूंज के दरमियान हर कोई प्रधानमंत्री मोदी की एक झलक पाने के लिए बेकरार है। रोड शो के दौरान pm modi की नजर 13 साल की एक बच्ची पर पड़ी, जो अपने हाथ में एक पेंटिंग लिए हुए खड़ी थी। पीएम को गिफ्ट देना चाहती थी। प्रधानमंत्री मोदी ने भी उसकी भावनाओं का सम्मान किया, सुरक्षा गार्ड को इशारा किया और बच्ची से वो पेंटिंग ले ली।
5 बजे से हम लोग सब खड़े थे उधर और वो 7:35 जितना हम हमारे पास आए, उनने हमें देखा, हमने उनको देखा और पहली बार टीवी से रियलिटी में देखने में एकदम शौक जैसा हो गया था। और
आपने उनके लिए गिफ्ट देने के लिए कुछ खास प्रिपरेशन?
हाँ, मैंने उनके लिए एक पोर्ट्रेट उनका बनाया था और उनके कुछ नए प्रोजेक्ट्स जो उनने किए हैं उनके अभी तक के पीएम के पोस्ट पे, तो उनने उनके कोई एक सिक्योरिटी गार्ड को बोल के मेरी पेंटिंग उनको दिखाई और ले लिए और वो बहुत ऑनरेबल फील हुआ मुझे और मेरे पूरे फैमिली को जिनने मेरे को हेल्प की थी वो बनाने में।
आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे प्रधानमंत्री मोदी की नजर सड़क के एक तरफ खड़ी लड़की पर पड़ी और उन्होंने तुरंत सुरक्षा में तैनात गार्ड को इशारा कर वो पेंटिंग मंगवाई। प्रधानमंत्री मोदी को पेंटिंग गिफ्ट करने के बाद वापी की रहने वाली इस 13 साल की लड़की की खुशी का ठिकाना नहीं रहा।
क्लाउड 9 पे ही आ गई थी। मेरे को लगा कि एक ड्रीम होता है, कोई एक एम्बिशन होता है लोगों का कुछ बनने का, बट मेरा जो गोल था कि एक बार पीएम से मिलूँ, देखूँ 10 फुट बाजू में से, वो बहुत बड़ी ऑनर की चीज़ थी मेरे लिए और मैं बहुत लकी हूँ कि मैंने उनको देखा।
इससे पहले शिमला के मॉल रोड पर जब प्रधानमंत्री लोगों से मुलाकात कर रहे थे, तब एक लड़की ने आगे बढ़कर प्रधानमंत्री को एक तस्वीर भेंट करने की कोशिश की थी। पीएम ने नजदीक जाकर लड़की से वो पेंटिंग ली, उसे आशीर्वाद भी दिया था। लड़की ने प्रधानमंत्री मोदी की मां की तस्वीर कैनवस पर उकेरी थी।